नमस्कार मेरे प्रिय दोस्तों, एक नई खुशखबरी निकल के आ रही है तो हम आपको पूरी खबर दिखाते हैं। और उससे पहले एक बात कि यदि आप गवर्नमेंट सर्विस की तैयारी कर रहे हैं या यदि आपके घर का कोई भी व्यक्ति कर रहा है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे यदि कोई भी लेटेस्ट अपडेट आती है तो आपके पास वो तुरंत पहुँचे। खबर क्या निकल के आई है आज कि तीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती का शेड्यूल तय हुआ। और ये दूसरी खबर है कि पंद्रह जून के बाद टीचर्स के तबादले तो ये तबादले अलग चीज़ है, हम आपको मुख्य रूप से बताते हैं कि तीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती का शेड्यूल तय हो चुका है। और इसी में साथ में यही बताया गया कि अठहत्तर हज़ार स्टूडेंट को लैपटॉप जल्द मिलेंगे। हम आपको अपनी पूरी खबर दिखाते हैं। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले शिवराज सरकार पांच बड़े काम करने जा रही है। सबसे पहले शिक्षकों के तबादले किए जाएंगे। इसके लिए स्कूल शिक्षा विभाग पंद्रह जून के बाद नीति जारी कर सकता है। अन्य कर्मचारियों के लिए मुख्यमंत्री फैसला करेंगे। इसी तरह सितंबर में लैपटॉप के लिए बारहवीं के अठहत्तर हज़ार स्टूडेंट के खातों में प्रति छात्र पच्चीस हज़ार रुपये राशि ट्रांसफर की जाएगी। प्रमोशन में आरक्षण को लेकर सात साल से लगी रोक के चलते सरकार नए नियम लागू करने जा रही है। इसका ड्राफ्ट मुख्यमंत्री सचिवालय पहुंच गया है। इसके अलावा शिक्षकों के तीस हजार पदों के लिए अगस्त में भर्ती निकालने की तैयारी भी सरकार ने कर ली है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा शिक्षकों के तीस हजार पदों के लिए अगस्त में भर्ती निकालने की तैयारी भी सरकार ने कर ली है। सरकार चुनाव से पहले इन पांच बड़े बड़े कामों का कैसे पूरा कर सकेगी और वर्तमान में किस स्टेज में है, आइए इसको हम विधिवत जानते हैं। स्कूल शिक्षा विभाग के सूत्रों ने बताया है कि विभाग में पंद्रह जून के बाद ट्रांसफ़र की तैयारी है। यह प्रक्रिया पंद्रह मई तक पूरी होनी है, लेकिन वरिष्ठ पदों पर प्रभार देने की प्रक्रिया के चलते पंद्रह जून के बाद ट्रांसफ़र होंगे। नई शिक्षा नीति के ड्राफ्ट के मुताबिक नवनियुक्त शिक्षकों को ग्रामीण क्षेत्र के स्कूलों में कम से कम तीन साल और संपूर्ण सेवा काल के न्यूनतम दस साल काम करना होगा। दस वर्ष या इससे अधिक समय तक एक ही संस्था, विशेषकर शहरी क्षेत्रों में पदस्थ शिक्षकों को ग्रामीण क्षेत्रों के शिक्षक विहीन और शिक्षकों की कमी वाले विद्यालयों में पदस्थ किया जाएगा। नई शिक्षा नीति में एक बार स्वैच्छिक स्थानांतरण के बाद विशेष परिस्थिति को छोड़कर अगले तीन साल तक ट्रांसफर नहीं किया जा सकेगा। सुनिश्चित किया जाएगा कि कोई साला शिक्षक विहीन ना हो जाए। प्रथम श्रेणी अधिकारियों के स्थानांतरण समन्वय मुख्यमंत्री के अनुमोदन से किए जाएंगे। गंभीर बीमार, दिव्यांग और जिन शिक्षकों की सेवानिवृत्ति तीन साल बाकी है, इन्हें इस प्रक्रिया से मुक्त रखा जाएगा। तबादले में वरीयता क्रम निर्धारित किया गया है। नई नीति के मुताबिक शिक्षकों को निर्वाचित जनप्रतिनिधियों की निजी पदस्थापना में पदस्थ नहीं किया जाएगा। मुख्यमंत्री shivrajsinghchouhan की घोषणा के अनुसार इस साल बारहवीं के अठहत्तर हज़ार मेधावी छात्रों को लैपटॉप दिए जाएंगे। हायर सेकेंडरी में जो बेटी स्कूल टॉपर होगी उसे ई स्कूटी दी जाएगी।
शिक्षा विभाग में इसकी तैयारी शुरू कर दी है। किन्हें मिलेगा लैपटॉप, थोड़ा ये समझ लें। कक्षा बारहवीं में पहले प्रयास में पचहत्तर परसेंट या इससे अधिक अंक लाने वाले छात्रों को लैपटॉप बांटे जाएंगे। इन स्टूडेंट्स को लैपटॉप खरीदने के लिए पच्चीस हज़ार रुपये की राशि उनके खाते में दी जाएगी। इस योजना से प्रदेश के करीब पंचानबे हज़ार स्टूडेंट्स को फायदा पहुंचेगा। सीएम एक सिंगल क्लिक से स्टूडेंट के खाते में राशि ट्रांसफर करेंगे। स्कूल शिक्षा और जनजाति कार्य विभाग द्वारा कार्यक्रम के लिए सभी जरूरी तैयारियां कर ली गई। तो एक अच्छी खबर है ये कि जल्द ही तीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती का शेड्यूल तय होगा, जिससे जल्द ही तीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती होगी। तो आप अपने अपने हिसाब से तैयारी करते रहें और नई और लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।